I welcome you all to my channel In Short Maritime और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आपको lateral entry के थुरू कैसे admission लेना है in the course of B.Tech Marine Engineering वैसे तो मैंने अपनी IMU-CET की वीडियो में पूरा procedure, eligibility के साथ कि आपको कैसे admission लेना है what are the bare minimum requirements to join a college for B.Tech Marine Engineering through lateral entry वो समझा रखा है उस वीडियो में लेकिन आज मेरी इस वीडियो में हम इसी topic में depth में बात करेंगे इसके साथ मेरा एक batchmate केड़िट प्रनित पास थे जिसने खुद मेरे college में admission लिया है lateral entry के थुरू उसने first year मेरे college से नहीं किया था उसने lateral entry के थुरू admission लिया था directly second year में और वो अपना तीन साल का diploma करके आया था तो उसके पास एक advantage था कि उसको first year मेरे college से नहीं करना था उसी को lateral entry के थे हैं तो आज वो इस channel पे हमारे साथ जुड़ेगा और अपना पूरा experience शेयर करेगा उसने कैसे apply किया procedure बताएगा और उसी के साथ आपको advantages और disadvantages बताएगा कि आपको lateral entry के थुरू अगर admission लेना है और क्या requirements है कैसे आपको उसके लिए पढ़ना है सब बात करेगा वो आपके साथ आज जुड़ेगा मैंने उसका instagram username अपने description में डाल रख था है आप उसे जाकर के वहाँ follow कर सकते हैं उससे बात भी कर सकते हैं उसने मुझे बोला है he is very helpful वह आपको reply करके देगा अगर कोई भी doubt है तो आइए चलिए सुनते हैं कि Pranit Paste को lateral entry के admission के बारे में क्या कहना है Hello guys, I am myself Pranit Paste और आज का जो वीड़ो है lateral entry admission for BTEC Marine Engineering जिहां BTEC Marine Engineering का जो कोर्स है जो की 4 साल का है उसमें आपको lateral entry admission मिलता है जिसके तूह आप डारेक्ट सेकंड एर में ले सकते हो तो इसकी जो basic requirement है वो है आपका diploma order होना तो जो diploma जो है यह तीन साल का होगा वो आपको ऐदर mechanical engineering में लेना है या फिर marine engineering में लेना है तो और एग जो important बात है वो है कि आपका जो कोर्स है mechanical या फिर marine का diploma कोर्स वो AISAT approval होना चाहिए जी हाँ बहुत सरे institute है इंडिया में जो की AISAT approval कोर्स प्रोवाइड करते है तो आपको AISAT approval कोर्स ही लेना है अगर AISAT approval कोर्स नहीं रहेगा तो आप लेटर एंटे अडिमिशन के लिए वैलेड नहीं होगे उसके बाद जाता है लेटर एंटेटर एमिशन जो है वो process वो हरे college अपरिल या मार्च के मन्त में चालो हो जाता है तो वो process जो होता है वो basically हरे college के online site पे वो हैग form जो आजाता है उसका link आ जाता है तो आपको वो form फिल करना है उसके बाद आप short list होंगे तो बेसिक रिकार्मेंट जो है जो है शॉटलिस्ट के लिए वह है 60% एग्रिकेट आपको जो है डिपलोमाम के तीन साल में आपका जो एग्रिकेट रहेगा वह 60% मिनियम रहना चाहिए तो ही जाके आप लेटरल एंटरी के जो उनलाइन टेस्ट उसके लिए वैलिड होगी त तो इंग्लिश भी आपका बेसिक जो है वह अच्छा रहना चाहिए तो क्राइक विए उसके बाद जो आता है वह है साइकोमेटिक टेस्ट का तो है वह मार्क्स कैलकुलेट नहीं किया जाते है रिजल्ट कैलकुलेट करने के लिए बट आपका जो मेंटल स्टेट है वह इस चीफ इंजिनियर और जो कैप्टन रहेंगे वो आपका पसना इंटर्वी ले ले लेंगे तो यह एक अड्वांटेज है और सबसे बड़ा एड्वांटेज जो है लेटर्ल एंटर्वी का वो है आपको IMU-CET देनी नहीं नहीं पड़ती जियाँ जैसे कि 12 करने के बाद स्टुएंट्स इस बीटेक मरेंजरी कोर्स में अड्मिशन लेना चाहते हैं उनके लिए जो एक बड़ती पैसिक रिकार मोर्स में परता है वो है IMU-CET की जो IMU-CET यो यह विऋ एक्ष्ट को नहीं देना पड़ता है लाइंटरर्ल स्टुन्स को सिफ एक स्टीन सीच को इ otal वेज का कॉमन एंटर्स इक्जाम जिएक्स की मैं तो मुझे आनुनल की के लिए ती एमस ब्सक तो मोस्ट अप्रोजिस का फॉर्माट जो है वो सीम ही रहेगा, 60 अपका टेक्निकल और 40 जो है वाप इंगलिश पे और उसके बाद जैसे का में बहुत इंपोर्टन वह है इंटर्वी तो यह बहुत सरी चीज़ होगी तो उसके बाद आगे जो आगे जो आता है वो है कोप अ सब्सक्राइब करना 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 तो आपके पास practical knowledge काफी जादा रहता है as compared to the other students क्योंकि आपने जो 3 साल आप diploma course करोगे तो वो तीनो साल का जो diploma courses है उसमें काफी practical knowledge इंक्लूड रहता है और most of the diploma study ये practically based रहती है तो आपको ये काफी advantages रहता है जब आप शीपे काम करोगे तो प्रैक्टिकल रहता है तो प्रैक्टिकल जो गरीब रहना चाहिए वो काफी अच्छा होता है दिप्लोमा स्टूरंट्स का तो और ऐसी बहुत सरी companies है जो प्रेफरेंस देगी कि दिप्लोमा और प्लस डिग्री स्टूरंट्स के लिए क्योंकि उनको प्रैक्टिकल नॉलजच पर काफी इंपॉर्डंस देना रहता है तो यह सब चीजे हो गई एडवांटेज़ आगे है डिषएडवांटेज अगर इस कोर्स का बात करेंगे तो यह है जो वेकैंसी रहती है हर एक कॉलेज में वह वायリ करती है यह तो यह अगर पिछले साल किसी कॉल्च के वैकम स्टूर्ज के काफी जाद है तो इस साल कम रह सकते है तो यह है एक डिसरवन देज की उस कॉलेज की यह वह किसी भी कोलेज की जब वैकैंसी रहती है वह हर साल चांग तो उसके हिसाब से आपको उतने competitive रहना पड़ता है कि आप उस यागाप पर जाके उस वो जो है opportunity उसको grab कर सके तो ये था मेरा video आपके लिए I hope आपको ये जरूर help करेगा and wish you good luck thank you so much I would like to thank Pranit for joining this channel and sharing his experience with us all I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ help मिली हो जो भी aspire करते हैं merchant navy, Btech Marine Engineering को join करने के लिए through lateral entry लेकिन अगर फिर भी आपके पास कोई और doubt है या कोई भी question है so please comment down in the comment box I will reply I will look into that अभी मेरा channel नया है it is a new channel अब बड़े बड़े channel होते हैं जिनके बहुत subscribers होते हैं सबको reply नहीं करते हैं but because I don't have many followers as of now to be honest तो मैं सबको reply करूँगा मैं सबकी query को बहुत seriously लूँगा और अपनी तरफ से पूरी help करने ही कोशिश करूँगा so with this मैं आगे नहीं वीडियो निकालने वाला हूं related to NDA, the differences between NDA and merchant navy और मतलब ऐसे लोग जिनोंने SSB भी अटेंड करा हुआ है लेकिन और फिर भी मेरे college में सबको I will bring them to my channel all I need कि आप मुझे follow करें आप मेरे वीडियो को like करें subscribe भी करें अगर आप कर सकते हैं तो क्योंकि मुझे लगेगा कि कोई मेरे वीडियो देख रहा है तो it would work like an encouragement तो with this thank you all for watching my video I hope कि इससे आपको मदद मिली हो